इस पर्टिकुलर लेक्ट्रे में हम बर्ड डैववार्स देखने वाले हैं पर apply होता हुआ नजर आएगा regarding divorce, marriage, inheritance, etc. है ना? अब देखो यहाँ पर news में हमें एक article देखने को मिला regarding bird divorce, तो हमारे लिए important हो जाता है कि यह है क्या? also birds जो है उनकी प्रजाती के regarding अलग-अलग-अलग-अलग research आती रहते यह एक नई सी research मुझे देखने को मिली, so I thought कि इसके उपर वीडियो जरूर अवेलेबल होनी चाहिए start करते हैं अपने आज के lecture को पर उससे पहले आप सब anacademy के साथ जुड़कर अपनी तयारी को start कर सकते हैं, अपनी तयारी को बहतर बना सकते हैं anacademy UPSC promise से अगर आप जुड़ते हैं और आपको prelims clear हो जाता है तो आपको fully paid QEP मिलेगा mains के लिए, mains clear हो जाता है तो आपको interview guidance program free मिलता है और आपको interview भी clear हो जाता है तो 100% आपकी fee refund हो जाएगी annual price hike जल्दी होने वाला है तो अगर आप unacademy का subscription लेने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी देरी नहीं करें also देखिए कोई भी अगर आप course ले रहे हो एक code का आपको इस्तमाल करना है that is AMS life ये जो code है इसका इस्तमाल करोगे आपको benefit ज़रूर मिलेगा RM batch के अंदर आप enroll कर सकते हैं ट्रतिग्या batch के अंदर आप enroll कर सकते हैं जो की core हिंदी के अंदर है and it is going to get life from July 10 ठीक है तो इसके अंदर आप जुड़ सकते हैं optional की तयारी भी आप academy के साथ जुड़कर कर सकते हैं ये सब teachers हैं जो की optional cover कर रहे हैं and foundation success program English as well as Hindi दोनों में available है तो जिसमें आप तैयारी करना चाते हैं आप इसके अंदर भी enroll कर सकते हैं चले अब देगे बर्ट से regarding बहुत सारे phenomena हमें सामने आते हुए नजर आते हैं और जो देखो UPSC अब बहुत अलग-अलग प्रकार के questions पूछ रहा है recently एक dance के ओपर भी question आ गया था है ना तो आपको नहीं पता कि UPSC आपसे क्या पूछ ले तो इसलिए it is important कि आपको हर चीज़ के बारे में जानकारी होनी चाहिए है ना तो यहाँ पर एक हमें article देखने को मिला birds के regarding कि birds के behavior के regarding तो हम सब fascinated रहते हैं अभी हमें देखने को मिला है कि जो divorce है माना कि हम जातर उसे human से कहीना कहीं relate करते हैं but birds also go through divorce and इसके ओपर पूरी research होई है and यहाँ पर avian life को कहीना कहीं देखा गया है birds की life को देखा गया है बहुत सारे patterns हमें देखने को मिले हैं जो कि repeated way में कहीना कहीं बार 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 होते चले आए and impact भी उसका climate change पर पड़ा है तो climate change का impact have not only come on the environment but also personal life अगर हम animals की देखें उन पर भी कहीना कहीं असर हुआ है इससे आप इस चीज़ को relate कर सकते हैं now several factors have been identified कि क्यों जो birds हैं वो भी divorce kind of situation देखते हैं पहला यह बताया हुआ है male promise quity promise quity का मतलब होता है to engage in sexual activity with another partner तो इसके वज़े से भी divorces होते हैं also देखो multiple meeting partnership की वज़े से divorce rate बहुत जादा बढ़ गई है जो male birds हैं ऐसा हो सकता है कि वो time कम दे रहे हैं अपने पहले वाले partner को इसकी वज़े से भी issues हो रहे है instability होती है long distance migration जब बहुत जादा distance का migration होता है उसकी वज़े से भी problems आती है challenges आते हैं जिसके वज़े से जो couples हैं वो कहीना कई birds वाले भी जो couples हैं वो कहीना कई एक दूसरे से अलग हो जाते हैं उनका bond अलग हो जाता है और बहुत सारी नहीं नहीं चीज़े आई हैं देखो इस research के अंदर बहुत सारी चीज़े हैं कि divorce behavior कहीना कई genetic basis पर भी हमें देखने को मिला की effect है और सो evolutionary factors कहीना कहीं reasons हैं कि हमें एक hike देखने को मिला है bird divorce के अंदर यहाँ पर यह बोला गया है कि high divorce rate, male prosecuting certain birds के अंदर हमें दोनों ही देखने को मिला है जैसे कि plovers हो गए, swallows हो गए, martins, aerials, blackbirds ठीक है यह सब में combination हमें दोनों का ही देखने को मिला है कि high divorce rate भी है, male promise cutie भी है, दोनों की वज़े से कहीना कहीं जो relations है वो नहीं चल पाते और इसकी वज़े से बहुत ज़ादा issues हो रहा है, male birds commitment जो नहीं है towards a single partnership उसकी वज़े से problem हो रहा है और यहाँ पर और भी बहुत सारे reasons बताया हुए है, commitment नहीं होना also breeding season की वज़े से भी problem होती है, बहुत बारी क्या होता है, जब breeding season आता है तो कौन पहले arrive कर रहा है, क्योंकि birds बहुत जादा migrate कर रहे है जो पहले कहीना कहीं arrive हो जाते हैं, पहले कहीना कहीं destination पर पहुँच जाते हैं उनको यह है कि उनको breeding pairs मिल जाते हैं, partnerships नहीं मिल जाती है तो कहीं ना कहीं, यह जो divorce वाला scene है, यह थोड़ा fade away हो जाता है बट अगर आप late पहुचते हो, तो problem होती है, also इनको जैसे कहते हैं बाडी में भी changes आते हैं, दो नहीं चीज़ें होती है, तो higher divorce rate इसलिए शायद देखने को मिलता है तो climate change बताय जा रहा है कि climate change जो है, जो कि हम बार-बार discussion में लेते रहते हैं कि climate change की वज़े से हमें overall earth में बहुत सारे negative impacts देखने को मिल रहे हैं तो climate change भी एक shift लेकर आता है, weather pattern के अंदर, उसकी वज़े से migration पर भी असर होता है उसकी वज़े से birds में भी असर होता है, उनमें भी irritation आता है, उनमें भी migration timings में problem आती है फिर synchronization of breeding pairs में issue आता है, तो directly या indirectly birds पे भी वो impact करता है not only physically, not only उनके environment wise, बट उनके अगर आप relations wise देखो, personal life पे देखो, उस पे भी असर पड़ता है तो ये एक अलग सी research लगी मुझे, जिसके उपर मुझे लगा कि हाँ वीडियो बनानी चाहिए अगर वीडियो informative लगी हो, interesting लगी हो, आपने पहली बार सुनी हो, तो like का बटन जरूर दबा देना also share it with your friends, bye bye, take care